हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। सीए जतिन हरजाई जी सही है या गलत है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। सर मैटर क्या है? मैटर देखो आपकी स्क्रीन के ऊपर सीए जतिन हरजाई जी है और ये सीए के साथ साथ एडवोकेट भी है। इन्होंने क्या ट्वीट करा है? इन्होंने कहा है across India G S T officer are nest of corruption, officer are literally nothing to do with law of land. मतलब जीएसटी के ऑफिसर पूरे करप्शन में लिप्त हैं और उन्हें लॉ ऑफ लैंड से कोई मतलब नहीं, क्या लॉ है उन्हें उससे कोई मतलब नहीं, वो सिर्फ करप्शन पर ध्यान दे रहे हैं। Most of time they work like recovery agent, और बहुत बार वो सिर्फ एक रिकवरी एजेंट है। रिकवरी चाहे वो अपने लिए कर रहे हैं चाहे गवर्नमेंट ट्रेजरी के लिए कर रहे हैं, उनका सिर्फ यही टारगेट है, वो अपने टारगेट को फुलफिल कर रहे हैं। और ये जो जीएसटी है ये ऑनेस्ट टैक्स पेयर के लिए नर्क बन गया है और जो टैक्स इवेडर है उनके लिए स्वर्ग बन गया है। तो क्या ये बात सही है या गलत है, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, क्योंकि इस वीडियो के डालने के बाद हो सकता है मेरे यूट्यूब पर कोई एक्शन हो जाए, लेकिन इस बार मुझे चुप नहीं रहना है, क्योंकि इस बार बात आ गई है सीए जतिन हरजाई जी की, एडवोकेट जतिन हरजाई जी की, जिन्होंने ये चीज लिखी है और मैं इस बात का पूरा समर्थन करता हूं। अब हुआ क्या, इस ट्वीट के बाद जब ये ट्वीट लिख रहे थे तो इन्होंने ये कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट जो भी बात लिखता है बिना किसी, ठीक है ना, बिना किसी ठोस आधार के नहीं लिखता। तो उन्होंने भी, ठीक है ना, इस बात को लिखने के लिए एक अपना आधार बनाया। क्या आधार बनाया? महाराष्ट्र के न्यूज़पेपर में है कि सीबीआई ने book eight people in bribery case, arrest one G S T officer. तो क्या ये जो न्यूज़पेपर में खबर छपी, क्या ये गलत है? अगर जतिन हरजाई जी को आप गलत बता रहे हो तो क्या ये खबर गलत है? राजस्थान के न्यूज़पेपर में खबर छपी, भिवाड़ी में एसीबी का बड़ा एक्शन, सीजीएसटी इंस्पेक्टर एक लाख चालीस हजार रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तार। ये कहां पर है? एनडीटीवी राजस्थान में। तो ये जो भी उन्होंने बेस लिया वो सारा बेस न्यूज़पेपर का लिया, और न्यूज़पेपर के बेस लेने की जरूरत भी नहीं है। मैं ये बता रहा हूं कि भाई चाहे दिल्ली के हो, चाहे यूपी के हो, चाहे बंगाल के हो, कहीं कर भी हो, नब्बे परसेंट से ज्यादा जीएसटी डिपार्टमेंट में सारा काम रिश्वत से हो रहा है। इसे बताते समय मुझे बड़ा दुख होता है। और सारे के सारी जगह पर सॉफ्ट टारगेट कौन होते हैं? Chartered accountant. Soft target कौन होते हैं? एडवोकेट्स। भैया ऐसा मत करो, ये न्यूज़पेपर में जो खबर छप रही है कि कर विभाग का जे डी आठ लाख की रिश्वत लेते पकड़ा, ये गलत नहीं है। और ये तो जो न्यूज़पेपर में खबर है ना, ये तो एक परसेंट भी नहीं है। आप जी एस टी डिपार्टमेंट में चले जाओ, जाकर मैं कहता हूं उन ऑफिसर्स को जब वो शाम को घर के लिए निकलते हैं, उनकी गाड़ी चेक कर लो, जेब चेक कर लो, उनके बैग चेक कर लो, आपको ऑटोमेटिकली दिख जाएगा। डिपार्टमेंट में जाकर जहां पर सी सी टी वी कैमरा लगा होता है, दूसरे कमरे में जहां कैमरा नहीं होता वहां पर वो रिश्वत लेते हैं, खुले आम लेते हैं। और ये पूरे हिंदुस्तान का काम हो रखा है। तो भैया इसमें जो सीए जतिन हरजाई जी ने ट्वीट करा, ये पोस्ट गलत नहीं है। तो मेरी रिक्वेस्ट है सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट से, सारे एडवोकेट से कि भाई इसका विरोध करो। अब हमारे को इस बात की सराहना करनी चाहिए थी, लेकिन उल्टा एक्शन हो गया। सीए जतिन हरजाई जी पर क्या एक्शन हुआ है भैया? Rajasthan state tax service association ने एक प्रेस नोट रिलीज करा बारह सितंबर को। इसमें क्या लिखा कि आज दिनांक बारह सितंबर को संभागीय कर भवन जयपुर में राजस्थान कर सेवा की आपातकालीन बैठक हुई। बैठक में tax practitioner C A Jatin Harjai, भैया जब ये सीए है, एडवोकेट भी है, तो आप नाम के साथ एडवोकेट भी लिख दो। सीए जतिन हरजाई द्वारा सोशल मीडिया पर जीएसटी विभाग पर करप्शन की आधारहीन टिप्पणी की गई। नहीं भैया, ये आधारहीन नहीं है, न्यूज़पेपर बिल्कुल आधार है किसी भी टिप्पणी को करने के लिए। और ये न्यूज़पेपर नहीं है, ये तो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है हर चार्टर्ड अकाउंटेंट का, हर एडवोकेट का, कि उसे कितनी समस्याएं झेलनी पड़ती है। ठीक है, बैठक में जीएसटीओ संघ में जयपुर जयपुर पदा स्थापित में सभी जीएसटी अधिकारियों ने भारी संख्या में भाग लिया। उक्त समूह में सामूहिक रूप से सीए जतिन हरजाई जी की टिप्पणी के विरोध में प्रस्ताव पारित किया। अरे विरोध तुम्हें करना है तो जीएसटी ऑफिसर्स का करो, करप्ट ऑफिसर्स का करो, जो लॉ को नहीं मानते, जो हाई कोर्ट की जजमेंट को नहीं मानते, जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को नहीं मानते। ठीक है ना, आप जतिन हरजाई जी का विरोध मत करो। सभी ने एक स्वर में इसके विरोध से निंदा प्रस्ताव पारित किया। सभी ने सहमति व्यक्त की कि सीए जतिन हरजाई अपनी तथ्यहीन टिप्पणी के लिए माफी मांगे। नहीं जरूरत है, नहीं जरूरत है सीए जतिन हरजाई जी आपको कोई माफी मांगने की, क्योंकि आपने कुछ भी गलत नहीं करा, आपने जो भी कहा है बिल्कुल ठीक करा है और कोई पोस्ट डिलीट नहीं करने की जरूरत है। आपने हिम्मत दिखाई है ये पोस्ट डालने की, तो भैया हमारे को उनका समर्थन करना चाहिए। आगे क्या लिखा, सभी अधिकारियों ने प्रस्तावित किया है सीए जतिन हरजाई जी के साथ साथ किसी भी सीए को विभागीय विभागीय प्रशिक्षण में फैकल्टी हेतु नहीं बुलाया जाएगा। अरे मत बुलाओ, इसमें हमारा क्या नुकसान है? इसमें आपका नुकसान है, हमारा कोई घाटा नहीं है। तुम बुलाते हो चार्टर्ड अकाउंटेंट को, तुम बुलाते हो हमारे एडवोकेट्स भाई को अपने यहां पर ट्रेनिंग के लिए, क्यों नहीं ट्रेनिंग ले लेते बाहर से? हमारे बहुत सारे सीए भाई ऐसे हैं जो डिपार्टमेंट में जाके ट्रेनिंग देते हैं। तो अगर आप नहीं बुला रहे तो आप जीएसटी सीख भी नहीं सकते। पिछले सात सालों में देखो तुमने कितने चार्टर्ड अकाउंटेंट और एडवोकेट्स को अपने यहाँ ट्रेनिंग के लिए बुलाया है और कितने नॉन सीए को बुलाया है ट्रेनिंग के लिए। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट ही तुम्हें समझा सकता है, एक एडवोकेट ही तुम्हें समझा सकता है कि क्या जीएसटी लॉ है। तो अगर आप हमें नहीं बुलाओगे हमारा कोई नुकसान नहीं है, नुकसान आपका है। बैठक की अध्यक्षता कर रहे श्री आर पी वर्मा ने बताया कि सी जी एस टी अधिकारियों ने संघ में चर्चा करके इस मुद्दे पर विरोध किया। करप्शन का विरोध तो मत करो, पूरे हिंदुस्तान में हो रहा है ये। अभी इस वीडियो के अंदर कमेंट बॉक्स भर जाएगा, जब आप इस वीडियो को पढ़ोगे तो कमेंट बॉक्स में पढ़ लेना। अगर कोई भी विभाग का ये व्यक्ति ये वीडियो देख रहा है कि कितने लोग पीड़ित हैं, कितने लोग डिपार्टमेंट की रिश्वत वाली बात से एग्री है, तुम्हें और क्या सबूत चाहिए? हम कोई सी बी आई वाले थोड़ी है, हम कोई सी I D वाले थोड़ी है कि हम आपको सबूत देते रहेंगे। आपको नहीं पता, आपको पता है, आपको ये बात भली भांति पता है। और आप ये कहते हो कि कुछ ऑफिसर्स लेते हैं, नहीं, ये बोलो कि कुछ ऑफिसर्स नहीं लेते, नब्बे परसेंट से ज्यादा ऑफिसर्स लेते हैं, सेटलमेंट करते हैं, ठीक है ना। करप्शन चरम सीमा पर है। रजिस्ट्रेशन लेने के लिए हमें रिश्वत देनी पड़ती है, रजिस्ट्रेशन लेने तक के लिए गवर्नमेंट की कोई फीस नहीं है रजिस्ट्रेशन की, लेकिन तुम्हारी रिश्वत है, हर चीज की रिश्वत है। भैया मैं बार बार कह चुका हूं गवर्नमेंट से कि जितने भी जीएसटी ऑफिसर्स है सबकी तनख्वाह बढ़ाओ, उनकी सैलरी चार गुना पांच गुना कर दो, लेकिन रिश्वत से छुटकारा दिलाओ। क्योंकि यहां पर अगर क्लाइंट कोई रिश्वत दे रहा है जीएसटी ऑफिसर्स को, प्रोफेशनल को फीस ही नहीं दे पाता वो। तो भैया जितने भी मेरे प्रोफेशनल भाई है, चाहे वो सीए है, चाहे एडवोकेट है, चाहे अकाउंटेंट है, अगर आप भी आगे नहीं आओगे सीए जतिन हरजाई जी की तरह, तो भैया ये बात फिर दब के रह जाएगी। इस बार उन्होंने विरोध करा है तो इस विरोध को आगे लेके जाओ। अगर किसी तरीके से जीएसटी विभाग में रिश्वत खत्म हो जाती है या रिश्वत का चलन कम हो जाता है तो इससे प्रोफेशनल का बहुत फायदा है, उसकी फीस बढ़ेगी, वो सम्मान से जी पाएगा।
तो भैया इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करो और आप अपना विचार भी दो। और मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है सारे जीएसटी ऑफिसर से, सारी फाइनेंस मिनिस्ट्री से, फाइनेंस मिनिस्टर से, प्रधानमंत्री जी से कि भैया अगर इनकी तनख्वाह कम है तो इनकी सैलरी बढ़वाओ, लेकिन इन्हें रिश्वत लेने को मत कहो, इन्हें ये मत बोलो कि भाई रिश्वत लो, ठीक है ना। इनके साथ ऐसा ना हो कि ये रिश्वत लेते रहे और अगर कोई व्यक्ति अगर कोई व्यक्ति सीए एडवोकेट इनके खिलाफ कोई आवाज उठाए तो उसकी आवाज को दबा दो, ऐसा ना करो, ठीक है ना। तभी हमारे देश से करप्शन फ्री होगा। आप सब लोग बड़ी बड़ी बातें करते हो, भ्रष्टाचार है, भ्रष्टाचार है, करप्शन है, लेकिन खत्म तो करो। शुरुआत कोई ना कोई तो करेगा। अगर किसी ने शुरुआत करी है उसका समर्थन तो करो, अपनी आवाज को बुलंद तो करो। मैं नहीं बनाता आज ये वीडियो यूट्यूब पे, डर जाता कि मेरा यूट्यूब चैनल डिलीट ना हो जाए। इससे पहले भी मुझे कई जीएसटी ऑफिसर ने धमकी दी, मुझे बोला कि आप ऐसी वीडियो नहीं बनाओगे। भैया नहीं, मैं बनाऊंगा। अगर मैं सक्षम हूं अपनी आवाज उठाने के लिए, सीए जतिन हरजाई जी सक्षम है अपनी आवाज उठाने के लिए, तो हमें आवाज उठानी पड़ेगी। हम इस बात से चुप नहीं रह सकते। तो भैया मेरी रिक्वेस्ट है कि भैया जो सीए जतिन हरजाई जी ने करा वो बिल्कुल ठीक है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि क्या वो सही है या गलत है। इसी शब्दों के साथ मैं अपनी वीडियो को क्लोज करता हूं। धन्यवाद।